वेलकम बैक दोस्तों। दोस्तों आज ये मेरे पास एक हाफ ब्रिज सप्लाई आई हुई है रिपेयर के लिए। इसमें प्रॉब्लम ये है कि ये लोड नहीं ले रही है। ये 12 वोल्ट 10 एम्पियर की सप्लाई है। मैं एक बार पावर ऑन करता हूँ और आपको पहले प्रॉब्लम दिखाता हूँ क्या आ रही है इसमें। तो ये मैं सीरीज़ लैम्प के थ्रू इसमें मैंने पावर ऑन कर दी है। आप देखें कि इसकी एलईडी ऑन हो गई है यहाँ पर। देखिए एलईडी इसकी ऑन हो गई है और मीटर पे मैं वोल्टेज भी एक बार चेक कराता हूँ आपको। ये मीटर हमारा आ गया देखिए, और ये आउटपुट पे हमें देखिए 12 वोल्ट इसमें मिल रहे हैं हमें और स्टेबल हैं वो बिल्कुल। लेकिन इसमें समस्या क्या हो रही है दोस्तों कि जब मैं ये इस पे लोड लगाता हूँ, ये 12 वोल्ट का एक बल्ब है मेरे पास, तो जब मैं इसको कनेक्ट कर रहा हूँ इसके ऊपर देखिए तो एलईडी बंद हो जाती है और उस समय वोल्टेज का क्या स्टेटस रहता है वो भी देख लेते हैं। देखिए अभी ये स्टेबल 12 वोल्ट दिखा रहा है। जैसे ही मैं इस पर लोड कनेक्ट करता हूँ, ये मैंने लोड लगाया तो देखिए अब वोल्टेज 1.6 वोल्ट रह गई है और बल्ब हल्का सा ग्लो कर रहा है देखिए, लेकिन वोल्टेज ड्रॉप हो गई है और एलईडी भी हमारी बंद हो गई है। और जैसे ही बल्ब हटाता हूँ देखिए एलईडी ऑन हो जाती है और वोल्टेज भी स्टेबल हो जाती है। तो इसमें क्या समस्या हो सकती है दोस्तों, तो इसको आज हम देखते हैं। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों ये वीडियो को। तो इस टॉपिक पे दोस्तों मेरे बहुत से दोस्तों ने मेरे को पहले ही कमेंट किया अभी रिसेंटली कि सर ये हाफ ब्रिज सप्लाई है मेरे पास, लेकिन जैसे ही मैं लोड लगाता हूँ उसकी वोल्टेज ड्रॉप हो जाती है, तो इसकी क्या प्रॉब्लम हो सकती है। अब दोस्तों ये जो प्रॉब्लम है इसको कमेंट में डिस्कस करना बहुत मुश्किल है, तो मैंने उन सबको यही बोला था कि मैं जल्दी ही इस पर एक वीडियो बनाऊंगा। पर समस्या ये हो रही थी कि उस दौरान मेरे पास ऐसी कोई सप्लाई आई नहीं रिपेयर के लिए जिसमें ये फॉल्ट हो। तो आज इत्तेफाक से ये सप्लाई मेरे पास आई है, तो मैंने सोचा कि सबसे पहले आज इसकी वीडियो ज़रूर बनानी है क्योंकि आप लोगों की बहुत डिमांड है इस पर। इस सप्लाई में दोस्तों ये समस्या आ रही है कि जैसे ही हम लोड लगाते हैं वोल्टेज इसकी ड्रॉप हो जाती है। तो उसका कारण क्या-क्या हो सकता है? तो उसका कारण दोस्तों इसमें कई कंपोनेंट हो सकते हैं, वो हमें step by step चेक करने पड़ेंगे। इस, इस सप्लाई के अंदर में ये जो कैपेसिटर है, इसका रेजोनेंट कैपेसिटर बोलते हैं इसको, ब्राउन वाला जो है, ये अगर ख़राब हो गया, वीक हो गया है, ख़राब हो गया तब तो सप्लाई आपकी ऑन ही नहीं होगी। और अगर ये वीक हो गया है तो सप्लाई किसी तरह से ऑन तो हो जाएगी, लेकिन लोड डालते ही ये कैपेसिटर पावर उतनी दे नहीं पाएगा और ये लोड नहीं लेगी और वोल्टेज इसकी ड्रॉप हो जाएगी आउटपुट की। एक समस्या तो इसमें ये हो सकती है। दूसरी समस्या इसमें ये आईसी ख़राब हो सकती है इसकी, क्योंकि आईसी अगर प्रॉपर स्विचिंग नहीं कर रही है दोनों चैनल में, यानी कि दोनों ट्रांजिस्टर पे अगर स्विचिंग ढंग से नहीं हो रही है तो भी ये प्रॉब्लम हो सकती है। तो उस केस में ये आईसी भी ख़राब हो सकती है।
अब उस स्विचिंग के साथ साथ उसके जो आगे का सर्किट है, जैसे ये दो ट्रांजिस्टर यहाँ लगे हुए हैं, इन ट्रांजिस्टर में प्रॉब्लम हो सकती है और इससे रिलेटेड ये जो यहाँ सर्किट बना हुआ है इनमें दिक्कत हो सकती है। उसके अलावा ये जो पल्स ट्रांसफार्मर है हमारा, ये भी ख़राब हो सकता है। तो ये हमें step by step चेक करना पड़ेगा कि एक्चुअली प्रॉब्लम है कहाँ पे और हम क्या चेक करें या क्या चेंज करें। अब हर चीज़ को निकाल के इसको निकालते हैं, दूसरा लगाते हैं, चल गई नहीं चली, फिर आईसी बदलेंगे नहीं चली, फिर ट्रांजिस्टर बदलेंगे नहीं चली, और कंपोनेंट बदलेंगे नहीं चली, ये पल्स ट्रांसफार्मर को चेंज करेंगे फिर भी नहीं चली। तो इस तरह से रिपेयरिंग नहीं होती है दोस्तों। ये तो आप सिर्फ तुक्के मारोगे इस तरह से, कभी चल जाएगी कभी नहीं चलेगी। तो आइए हम प्रॉपर वे में इसको चेक करते हैं कि समस्या एक्चुअली किस पोर्शन के अंदर है, ताकि हम वहीं पे काम करें। ठीक है दोस्तों, तो सबसे पहले हम इस सप्लाई को हम ऑन करते हैं एक बार दोबारा से, Power Supply को। इसको मैं थोड़ा सा साइड पे कर लेता हूँ ताकि मीटर भी हमें यहाँ दिख जाए। पिछली वीडियो में सप्लाई पे फोकस करते हुए मीटर आउट हो गया था फोकस से, तो कई दोस्तों ने मेरे बोला था कि सर मीटर तो आपने दिखाया ही नहीं वीडियो में। तो क्या होता है कि अपनी धुन में मैं जब बता रहा होता हूँ तो मेरे को ध्यान ही नहीं रहता कि कई बार मीटर आउट हो गया, कभी कुछ चीज़ आपकी स्क्रीन से बाहर हो जाती है तो मुझे बाद में पता चलता है, लेकिन तब तक वीडियो बन जाती है तो फिर उसमें कुछ कर नहीं सकते हैं दोस्तों। ठीक है, तो आज मैं ध्यान रखने की कोशिश करूँगा कि मीटर जो है स्क्रीन से आउट ना हो। तो चलिए, ये मीटर मैंने यहाँ रख लिया। इस सप्लाई को अब मैं ऑन करता हूँ। ये देखिए, ये मैंने सप्लाई को कर लिया है ऑन। तो सबसे पहले इसको चेक करने का तरीका क्या होता है दोस्तों, देखिए अगर यहाँ पर एलईडी हमारी ऑन हो गई है तो इसका मतलब ये है कि हमारा ये एक तो इनपुट सर्किट पूरा सही है, उसके बाद ये जो स्टार्टअप सर्किट है हमारा ये भी काम कर रहा है, क्योंकि ये काम कर रहा है इसीलिए हमें आउटपुट मिल रही है। और उसके अलावा ये आईसी भी काम कर रही है इसीलिए हमें यहाँ सप्लाई मिल रही है, लेकिन आईसी सही से काम कर रही है कि नहीं कर रही वो इससे पता नहीं चलता है। तो इस केस में हमारा डाउट कहाँ कहाँ हो सकता है दोस्तों, एक तो ये कैपेसिटर पे हो सकता है, दूसरा ये आईसी पे हो सकता है, और तीसरा एक और चीज़ होती है इसके अंदर में। यहाँ पर आप देखेंगे ये जो आपको दिख रहे हैं यहाँ पर शंट रजिस्टर बोलते हैं इसको। ये जो तीन वायर यहाँ दिख रही है नीचे लगी हुई, ये वाली, ये वायर की अगर सोल्डरिंग ओपन हो जाए या ख़राब हो जाए, ये यहाँ पर ये लगी हुई है, देखिए यहाँ से यहाँ तक ये जंपर लगे हुए हैं तीन। अगर ये सोल्डरिंग आपकी ओपन हो जाती है या ख़राब हो जाती है तो भी ये प्रॉब्लम आती है कि SMPS लोड लगाते ही वोल्टेज को ड्रॉप कर देती है। तो सबसे पहला काम इसमें यही होना चाहिए आपका कि आप ये जो पॉइंट हैं इनको देख लें। अगर इसमें सोल्डरिंग में आपको कुछ भी खराबी दिख रही है तो पहले इसको सोल्डर करें अच्छे से दोनों साइड को, एक बार सोल्डर हो सके तो रिमूव कर दें और फिर फ्रेश सोल्डर लगा के इसको ढंग से लगा दें। अभी मेरे केस में तो ये बिल्कुल परफेक्ट दिख रहा है, मेरे को कोई प्रॉब्लम यहाँ दिख नहीं रही है। पर इन केस अगर वो दिखे आपके केस में तो इसको सबसे पहले करें, क्योंकि ये भी प्रॉब्लम का सबब बन सकता है। अब दोस्तों चलते हैं दूसरी तरफ में, वो साइड तो हमारी सही है। अब ये सप्लाई में यहाँ पर हम आ गए। अब फ्रंट साइड में हमें सबसे पहले क्या देखना है, देखिए ये जो हमारे ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं इनके सामने ये जो डायोड लगे होते हैं बड़े वाले मोटे वाले, दो तो इसमें छोटे डायोड लगे होते हैं, ये जो डायोड हैं एफ आर एक सौ सात, इनके दोनों टर्मिनल पे हमें वोल्टेज चेक करनी है। तो ये वोल्टेज पे हमने मीटर को रखा हुआ है डीसी वोल्टेज पे, तो ये दोनों जो डायोड हैं इन दोनों पे अगर हम अपनी मल्टीमीटर की लीड लगाते हैं तो देखिए यहाँ पर हमें दिख रहा है एक सौ इक्यावन, एक सौ बावन वोल्ट यहाँ दिख रहे हैं। और दूसरे वाले पे देख लेते हैं, यहाँ हमें 145 वोल्ट के करीब दिख रहे हैं। तो ये ऑलमोस्ट बराबर हैं, तो ये ठीक है। यहाँ पर हमेशा वोल्टेज आपको बराबर मिलनी चाहिए। अगर वोल्टेज में डिफरेंस आ रहा है तो इसका मतलब कुछ प्रॉब्लम है और वो प्रॉब्लम पीछे के सर्किट से आती है। इधर अगर प्रॉब्लम होती अगर तो ये स्टार्ट ही नहीं होता सर्किट और आपकी एलईडी भी ऑन नहीं होती। तो ये सर्किट बेसिकली सही है, लेकिन अगर वोल्टेज यहाँ पर कम ज़्यादा हो जाए तो प्रॉब्लम दूसरे सर्किट की वजह से यहाँ पर आ सकती है, तो हम फिर उसको चेक करेंगे। तो अभी ये हमारी सप्लाई ओके है। तो अब हम क्या करते हैं कि ये एक डायोड के ऊपर में हम अपना मल्टीमीटर लगा लेते हैं पैरेलल में। अब इस समय हमें कितनी मिल रही है, 150 वोल्ट मिल रही है। तो ये टोटल जो वोल्टेज, ये जो डीसी कैपेसिटर है हमारे मेन, इन दोनों पे मिला के जो आती है वो लगभग 300 वोल्ट के आसपास आती है। तो उसमें से ये दोनों कैपेसिटर मिलके उसको हाफ कर देते हैं। तो हाफ वोल्टेज हमें यहाँ मिल रही है 150 वोल्ट और 150 ही हमें दूसरे ट्रांजिस्टर या दूसरा जो डायोड है उसके पैरेलल में मिलेगी। तो ये हमें बराबर मिलनी चाहिए वोल्टेज। तो अभी ये वोल्टेज हमें बराबर मिल रही है। तो अब अगर हम इसको लगा के रखते हैं मीटर को और साथ में हम अपना लोड कनेक्ट करते हैं तो देखते हैं कि इस वोल्टेज पे क्या होता है। देखिए लोड जैसे ही कनेक्ट किया ये वोल्टेज कहाँ पहुँच गई, 250 वोल्ट हो गई है ये। और लोड हटाते ही देखिए ये वापस आ गई है वही 150 के आसपास। फिर से लोड लगा रहा हूँ मैं तो ये 250 वोल्ट हो रही है और ये हटाने पे 150 के पास हो जाती है। इसी तरह अगर मैं दूसरे डायोड पे चेक करूँ यहाँ पर, तो ये देखिए दूसरे डायोड पे अभी मुझे 150 वोल्टेज मिल रही है और अब मैं इसको लोड को कनेक्ट करता हूँ। देखिए कनेक्ट करते ही यहाँ वोल्टेज ड्रॉप हो रही है, 46 वोल्ट हो गई है। उस तरफ क्या हो रहा था, वोल्टेज बढ़ रही थी, वो 150 से बढ़ के 200 के ऊपर जा रही थी, और जबकि ये जो 150 है ये घट रही है। यहाँ से देखिए 100 वोल्ट यहाँ से कम हो गए हैं और वो 100 वोल्ट कहाँ जा रहे हैं, वो दूसरे वाले डायोड पे आ जाते हैं। तो इसका मतलब क्या हो रहा है दोस्तों कि एक ट्रांजिस्टर तो सही से स्विचिंग कर रहा है, दूसरे में स्विचिंग नहीं हो रही है प्रॉपर, इसीलिए वहाँ वोल्टेज ड्रॉप कर जाते हैं। अब अगर यहाँ पर ये दिक्कत आ रही है तो ये प्रॉब्लम इस सेक्शन में से तो नहीं है, क्योंकि ये तो स्टार्टअप सेक्शन है, तो स्टार्ट तो हमारी SMPS हो रही है। इसका मतलब ये है कि ये प्रॉब्लम पीछे से आ रही है, क्योंकि स्विचिंग कौन करा रहा है, वो ये आईसी स्विचिंग करा रहा है। तो या तो ये आईसी ख़राब है जो प्रॉपर स्विचिंग दोनों चैनल में नहीं करा पा रहा है, एक में ढंग से हो रही है, एक में नहीं हो रही है। तो हम क्या करते हैं, एक बारी पहले आईसी पे वोल्टेज जो आ रहे हैं उसकी सप्लाई वोल्टेज चेक कर लेते हैं। ये इसमें 7500 आईसी लगी हुई है जो कि TL494 के बराबर ही होती है। तो आपके केस में 7500 हो, KA7500 या TL494 हो, कोई भी हो, वो सेम आईसी हैं ये दोनों। तो इसके 7 नंबर पिन पे ग्राउंड होता है और इसके 12 नंबर पिन पे ये सप्लाई वोल्टेज आती है इसकी। देखिए तो ये 7 नंबर पिन पे ग्राउंड है और 12 पे सप्लाई वोल्टेज आ रही है। तो यहाँ पर हम मीटर को अपने लगा के रखते हैं और अब हम इस पे लोड कनेक्ट करके देखते हैं कि सप्लाई वोल्टेज पे क्या होता है। तो देखिए जैसे ही मैंने लोड कनेक्ट किया, सप्लाई वोल्टेज फिर भी वहीं पर ही है, उसमें कोई दिक्कत नहीं आ रही है, वो ड्रॉप नहीं हो रही है, सप्लाई वोल्टेज ड्रॉप नहीं हो रही है दोस्तों। तो इसका मतलब आईसी को तो पावर पूरी मिल रही है, तो आईसी काम करनी चाहिए। तो हमें क्या करना पड़ेगा, अब आईसी के बाद में ये जो इसके स्विचिंग टर्मिनल हैं उसके आगे ये ट्रांजिस्टर दो लगे होते हैं जो इस पल्स ट्रांसफार्मर को स्विचिंग करवाते हैं। तो हमें ये जो कंपोनेंट हैं इनको चेक करना पड़ेगा कि यहाँ से स्विचिंग का इशू क्या हो रहा है। तो अब मैं सप्लाई को बंद करता हूँ। तो ये मैंने सप्लाई को बंद कर दिया और ये इसकी वोल्टेज को हम ड्रॉप करा देते हैं और कैपेसिटर पे पहले वोल्टेज देख लेते हैं अब कितनी रह गई है। ये वोल्टेज ड्रॉप होना ज़रूरी है, नहीं तो ये आपको शॉक दे सकता है दोस्तों। तो अभी इसमें 94 98 वोल्ट चल रहे हैं, तो इसको ड्रॉप होने देते हैं। तो जब तक वो वोल्टेज ड्रॉप हो रहे हैं दोस्तों, मैं आपको एक बार यहाँ सर्किट में थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ। देखिए ये हमारी आईसी है KA7500 TL494 का, ये पूरा ब्लॉक डायग्राम है। इसमें हमारी जो स्विचिंग हो रही है वो स्विचिंग की पिन कौन सी, एक तो 8 नंबर की पिन है हमारी और एक यहाँ से हमारी 11 नंबर की पिन है।
तो ये आठ नंबर की पिन इस तरफ जा रही है और ये ग्यारह नंबर की पिन भी जो है ये इधर आ रही है इस ट्रांजिस्टर के ऊपर। तो यहाँ बेसिकली ये जो दो ट्रांजिस्टर हैं, ये Q3 और Q4, ये सी अठारह पंद्रह ट्रांजिस्टर होते हैं। इनमें दिक्कत अक्सर होती है और इनके साथ साथ ये जो इनके पैरेलल में डायोड लगे हैं, जो इसके एमीटर और कलेक्टर के बीच में डायोड सामने लगे हुए हैं पैरेलल में, एक डायोड इस ट्रांजिस्टर के साथ लगा है, एक डायोड इसके साथ लगा हुआ है। और उसके बाद ये दोनों कनेक्शन जो हैं कहाँ जा रहे हैं हमारे, ये हमारे जा रहे हैं पल्स ट्रांसफार्मर पे। तो हमें ये सेक्शन जो बना हुआ है, जो आईसी से जो स्विचिंग पल्स आ रही हैं वो दोनों पल्स यहाँ आ रही हैं, एक इस ट्रांजिस्टर पे आती है, एक इस पे आती है, और ये उसको एम्पलीफाई करके उस सिग्नल को पल्स ट्रांसफार्मर पे देते हैं। तो मोस्ट ऑफ द केसेस अभी तक जो मेरा प्रोफेशनल एक्सपीरियंस है उसमें मैंने ये देखा है कि ये ट्रांजिस्टर ख़राब हो जाते हैं या फिर ये डायोड ख़राब हो जाते हैं। इन चार चीज़ों का सबसे ज़्यादा फॉल्ट आता है इस सर्किट में। तो ये चारों चीज़ें अब हमें चेक करनी है कि इनमें से कोई फॉल्ट तो नहीं है। अगर ये चारों चीज़ें ठीक हुई तो फिर आगे हमारा पल्स ट्रांसफार्मर ख़राब हो सकता है, उसको भी हमें चेक करना पड़ेगा दोस्तों। तो हम पहले ये चार चीज़ें चेक कर लेते हैं, ये दोनों डायोड और ये दोनों ट्रांजिस्टर, ठीक है। तो अब हमारी कैपेसिटर की जो वोल्टेज है वो दो वोल्ट रह गई है, तो अब ये सेफ़ है काम करने के लिए। तो अब इसका ये जो इसको डायोड मोड पे हम रख लेते हैं। तो वो दोनों ट्रांजिस्टर, इसमें एक ये ट्रांजिस्टर लगा हुआ है दोस्तों और एक ये लगा हुआ है, और एक ये डायोड है उसके पैरेलल में और इसके पैरेलल में ये वाला डायोड है, ठीक है। तो ये डायोड पहले हम चेक कर लेते हैं। ये देखिए ये इस तरफ से रीडिंग दे रहा है 347 और दूसरी तरफ से ये, ये 615 की रीडिंग दे रहा है यहाँ पे। तो ये बेसिकली दोनों तरफ से रीडिंग दिखा रहा है हमें। और दूसरा जो डायोड है हमारा ये भी 600 की रीडिंग इधर से दे रहा है और दूसरी तरफ से देखें तो यहाँ भी 350 रीडिंग दे रहा है ये। तो ये दोनों डायोड जो हैं दोनों तरफ से रीडिंग दे रहे हैं, तो यहाँ पर कुछ सस्पेक्ट लगता है हमें। एक बार ही हम एक काम करते हैं, हम इन दोनों डायोड की एक एक लेग को ओपन कर लेते हैं और फिर इनको पहले चेक कर लेते हैं। अगर ये सही है फिर हम ट्रांजिस्टर को चेक करते हैं। तो मैं ये डायोड की एक एक लेग को निकाल लेता हूँ।
तो ये दोनों डायोड मैंने एक एक साइड से ओपन कर लिए हैं, तो अब इनको हम प्रॉपर से चेक कर सकते हैं। अब ये पहले डायोड पे लगाते हैं और इसकी रीडिंग देखते हैं। यहाँ हमें रीडिंग अब मिल रही है सात सौ, सात सौ के करीब मिल रही है, और दूसरी तरफ से, दूसरी तरफ से कोई रीडिंग नहीं आ रही है। देखिए जब ये लगा हुआ था तब दोनों तरफ से रीडिंग आ रही थी, और अब इसमें ये देखिए एक तरफ से रीडिंग दिखा रहा है 700 और दूसरी तरफ से रीडिंग इसमें नहीं आ रही है, ओपन दिखा रहा है। तो उस केस में ये डायोड जो है ठीक माना जाएगा। इसी तरह से हम ये दूसरे डायोड को भी चेक कर लेते हैं। देखिए इसको मैंने लगाया, ये 335 की रीडिंग आ रही है इसमें, और दूसरी तरफ से, दूसरी तरफ से भी 1 पॉइंट समथिंग की रीडिंग आ रही है। तो इस डायोड में दोस्तों देखिए दोनों तरफ से रीडिंग आ रही है, जबकि डायोड में एक ही तरफ रीडिंग आनी चाहिए। और इसकी वैल्यू भी देखो गलत आ रही है, यहाँ 1.1 इस तरफ दिखा रहा है जो कि ओपन दिखना चाहिए था, और इस तरफ जहाँ पर हमें रीडिंग आनी चाहिए थी 700 के करीब, ये दिख रही है हमें 350 के आसपास। और ये वाले डायोड में देखें तो ये हमें देखिए इस तरफ से ओपन दिखा रहा है और दूसरी तरफ से लगाते हैं तो 700 के करीब रीडिंग इसमें आ रही है। तो ये डायोड तो हमारा ठीक है, इस डायोड में प्रॉब्लम है। इस डायोड को बाहर निकालते हैं पहले। तो ये डायोड मैंने बाहर निकाल लिया है, इसको भी एक बार चेक कर लेते हैं। देखिए दोस्तों ये एक साइड से मैं लगा रहा हूँ तो 344 की रीडिंग ये दे रहा है, और दूसरी साइड से मैं इसको लगाता हूँ तो यहाँ भी ये मेरे को 1.104 की रीडिंग दे रहा है। तो ये डायोड दोस्तों हमारा ख़राब है, क्योंकि दोनों तरफ रीडिंग नहीं आनी चाहिए डायोड में। तो इसको तो हम रखते हैं यहाँ साइड में। तो ये जो डायोड है दोस्तों, इसका वैसे नंबर होता है one N four seven five two. तो कभी ख़राब हो जाए और आपको नंबर अगर नहीं उस पर दिख रहा है तो आप ये नोट कर लें, one N four seven five two diode इस पर लगे होते हैं। ठीक है, अब ये सेम डायोड अभी मेरे पास ख़त्म हो रहे हैं तो मैं किसी पुरानी सप्लाई से निकाल लेता हूँ। तो ये डायोड दोस्तों मैंने पुरानी सप्लाई में से निकाला है, इसको भी एक बार चेक कर लेते हैं पहले। देखिए इस पर ये रीडिंग देखते हैं, इस तरफ से देखिए ये ओपन दिखा रहा है और इसको पलट लेते हैं और ये इस तरफ से 715 दिखा रहा है। देखिए 715 एक तरफ दिखा रहा है और दूसरी तरफ अगर हम इसको पलट देते हैं तो दूसरी तरफ से अपोजिट साइड से ये ओपन है। तो ये डायोड हमारा क्या है, सही है। तो अब ये डायोड को हम इसमें लगाते हैं।
और ये दूसरे वाले डायोड को भी वापस लगा देते हैं इसमें। तो ये दोनों डायोड इसमें इंसर्ट कर दिए हैं, अब इसको सोल्डर कर लेते हैं हम। तो ये दोनों डायोड दोस्तों इसमें मैंने सोल्डर भी कर दिए हैं। अब इसको हम सीधा कर लेते हैं और अब इसको लगे में हम एक बार देखते हैं कि ये क्या रीडिंग दिखा रहा है हमें। ये इसको डायोड पे ही रखना है और ये वाले डायोड पे ये अब 670 इस तरफ से दिखा रहा है और दूसरी साइड से, अब दूसरी साइड से भी सेम रीडिंग दे रहा है 600 की। और ये वाला डायोड जो है ये 680 दिखाता है और दूसरी तरफ से, दूसरी तरफ से भी सेम रीडिंग है। तो अगर डायोड सही होंगे तो आपको दोनों तरफ से वो सेम रीडिंग देंगे, एक तरफ से ओपन नहीं दिखाएगा लगाने के बाद। जब आप एक लेग बाहर निकाल लेंगे तब आपको वो सही से दिखाएगा, एक तरफ से ओपन दिखाएगा, एक तरफ रीडिंग दिखाएगा। ठीक है दोस्तों, तो अभी ये डायोड हमने बदल लिए हैं, तो अब हम एक बार पहले सप्लाई को चला के देखते हैं कि क्या हमारी जो प्रॉब्लम थी वो इस डायोड की वजह से ही थी या इसके आगे भी कोई और प्रॉब्लम है। ठीक है, तो एक बारी सप्लाई को अब मैं ऑन करता हूँ और देखते हैं कि हमारी समस्या जो है वो सॉल्व हुई है कि नहीं हुई है। तो ये सप्लाई मैंने ऑन कर दी है, तो इसमें वोल्टेज भी चेक कर लेते हैं। तो इसमें वोल्टेज 12.35 वोल्ट इसमें दिखा रहा है स्टेबल। और अब इस पे लोड कनेक्ट करके देखते हैं जो हमारी मेन प्रॉब्लम थी कि वो सॉल्व हुई है कि नहीं हुई है। तो ये हमने इस पे लोड लगाते हैं। देखिए दोस्तों, ये प्रॉब्लम हमारी सॉल्व हो गई है। ये बल्ब अब फ्रेम में नहीं आया, फिर मेरे कुछ दोस्त बोलेंगे कि सर बल्ब तो आपने पीछे ही छुपा दिया। तो देखिए दोस्तों, अभी ये बल्ब भी हमारा इस फ्रेम के अंदर आ गया है और ये जब मैं इसको लगा रहा हूँ, देखिए अब हमारा वोल्टेज ड्रॉप नहीं हो रही है। देखिए दोस्तों, अब इसमें हमारी वोल्टेज आ रही है 12.35 वोल्ट और अब मैं साथ में इसके लोड कनेक्ट करता हूँ और देखते हैं कि वोल्टेज ड्रॉप होती है कि नहीं होती है। देखिए ये लोड लगा दिया, बल्ब हमारा ग्लो कर रहा है, वोल्टेज हमारी बिल्कुल भी ड्रॉप नहीं हो रही है, वो 12.35 पे ही है। ठीक है दोस्तों, तो इस तरह से हमने ये प्रॉब्लम को सॉल्व कर लिया है। हमें फॉल्ट क्या मिला, ये एक डायोड हमारा ख़राब था इसके अंदर में।
तो अब ये हमारी सप्लाई ओके हो गई है, हमारा लोड जो है वो बिल्कुल बढ़िया चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं आ रही है और वोल्टेज भी बिल्कुल स्टेबल आ रहे हैं इसमें। ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद करता हूँ कि ये प्रॉब्लम आप समझ गए होंगे दोस्तों। अगर ये डायोड हमारे दोनों ठीक होते इस केस में, फिर हम ये दोनों ट्रांजिस्टर को चेक करते, इनमें से भी कोई फॉल्टी हो सकता था तो जो भी फॉल्टी होता उसको हम चेंज करते। और अगर ये ट्रांजिस्टर भी ठीक हैं दोनों, तो फिर उस केस में या तो ये जो एक रेजिस्टेंस यहाँ लगी हुई है इसकी दिक्कत हो सकती है, या फिर ये पल्स ट्रांसफार्मर जो है आपका इसकी प्रॉब्लम भी हो सकती है। तो ये सारा जो सेक्शन है आईसी की स्विचिंग पिन के बाद में जो आगे का जो सर्किट बना हुआ है, जिसमें ये दोनों ट्रांजिस्टर, ये डायोड, ये पल्स ट्रांसफार्मर ये आते हैं, ये सर्किट में ही कोई समस्या है जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम आ रही थी। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों कि अब ये प्रॉब्लम कैसे सॉर्ट आउट होती है लोड पर, अगर सप्लाई आपकी बंद हो रही है तो आपको क्या-क्या चेक करना है ये आपको समझ में आ गया होगा। अब भी अगर आपकी कोई क्वेरी हो, कोई कंफ्यूजन हो, आपके माइंड में कोई डाउट हो, तो आप नीचे मुझे कमेंट करें, मैं उसका आपको रिप्लाई कर दूंगा। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, और चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें दोस्तों। मैं आपको जल्दी ही अगली वीडियो में फिर से मिलता हूँ, तब तक के लिए गुड बाय फ्रेंड्स।